नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Mayank's Study Point पे और मैं हूं आपका होस्ट मयंक साव। और आज का हमारा वीडियो सेल्स मैनेजमेंट का है, जिसके अंदर हम लोग उस टॉपिक के बारे में बात करने चाह रहे हैं जहां पे लोगों की सबसे ज़्यादा नीड होती है उस चीज़ के बारे में। तो वो चीज़ होता है जॉब। लोगों को नीड है जॉब का, वो जॉब कैसे मिलता है, उसका क्या प्रोसेस होता है, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप सभी ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को कर दिए सब्सक्राइब और प्रेस कर दिए बेल आइकन को भी, ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिले और आप उसे मिस ना कर सके। तो बढ़ते हैं आज का मेरा टॉपिक की तरफ। तो चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो शुरू करते हैं जॉब से। जॉब बेसिकली क्या होता है? जॉब, कोई भी कंपनी अगर उसको कुछ प्रोडक्ट बनाना है और वो प्रोडक्ट मार्केट में लेकर आना है, तो उस प्रोडक्ट को बनाने तक से लेकर मार्केट में लाने तक में उसको जिस जिस चीज़ की ज़रूरत होती है उसे हम लोग जॉब कहते हैं। किस तरीके से ज़रूरत होती है, जैसे कि आपको कोई प्रोडक्ट बनाना है, आपने X Y Z company create किया, अब उस कंपनी को क्रिएट करने के बाद आपको उसमें कोई प्रोडक्ट बनाना है A B C. A B C product बनाने के लिए आपको रॉ मटेरियल्स चाहिए, जहाँ पे आपको रॉ मटेरियल्स लाने के लिए उनको उनको कैलकुलेट करने के लिए, उनका सारा डेटा रखने के लिए आपको लोगों की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि आपका इंडस्ट्री बहुत बड़ा है और इंडिविजुअल वो होगा नहीं, तो आप वहाँ पे क्या करोगे, हायरिंग करोगे। और अब क्या हो रहा है कि उसमें अलग-अलग डिपार्टमेंट हो जा रहा है कि आपको मार्केटिंग के लिए एक अलग आदमी रखना पड़ रहा है, सेल्स के लिए अलग आदमी रखना पड़ रहा है, उन सभी के डेटा को मैच करने के लिए आपको एक अलग आदमी रखना पड़ रहा है, आपको अपना प्रोडक्ट को बाहर भेजने के लिए एक अलग आदमी रखना पड़ रहा है। तो ये सारा चीज़ होता है कि आप उस ऑर्गेनाइजेशन में डिफरेंट डिफरेंट जो भी फील्ड है उनके ऊपर जो रिक्वायरमेंट या फिर जो भी हायरिंग स्टार्ट कर रहे हो उसे हम लोग जॉब कहते हैं। जैसे यहाँ पे बताया गया कि a job is a simply the process of making custom product. Job एक सिंपली प्रोसेस है जो कस्टम प्रोडक्ट को बनाने में मदद करता है। Each job will be different and have different requirement based on custom product. और हर एक जॉब जो है वो अलग तरह का रिक्वायरमेंट रखता है अलग-अलग अपने प्रोडक्ट के ऊपर, उनके प्रोडक्ट पे बेस करके कि अगर किसी को डेटा एनालाइज करना है तो उसके लिए किसी का रिक्वायरमेंट होगा, किसी का अगर मार्केटिंग एनालिस्ट करना है तो उसके लिए होगा, किसी को आईटी का है तो वो आईटी डिपार्टमेंट का होगा, किसी को ऑपरेशंस का है तो वो ऑपरेशन के फील्ड में होगा, जो उसका गोल होगा, उसका जो प्रोडक्ट उसको बनाना होगा उस चीज़ के लिए होगा। तो हम लोग जॉब के अंदर वो सिलेक्ट करते हैं कि कौन किस आदमी को कौन से तरह का जॉब दिया जाएगा और वहाँ पे उसे काम करने के पैसा दिया जाएगा। और इसी जॉब को हम लोग कई बार ड्रीम जॉब को भी कहते हैं। आप लोग में से बहुत लोग ऐसे होंगे कि आप एमबीए कर रहे हो या फिर सीए कर रहे हो या सीएमए कर रहे हो या फिर पीएचडी कर रहे हो, तो आपका एक कुछ ना एक गोल होगा कि मुझे ये काम, ये डिग्री लेकर मुझे ये जॉब चाहिए, ये जॉब मिल जाएगा, इस जॉब में इतने पैसे मिल जाएंगे। तो ये होता है ड्रीम जॉब कि मैं यहाँ पे पहुँच जाऊँगा, इस जॉब में पहुँच जाऊँगा तो मेरा हो गया, मैं सक्सेसफुल कहला जाऊँगा। तो इसे ही कहते हैं हम लोग जॉब या फिर ड्रीम जॉब। अब अब बात करते हैं Job Analysis की कि Job Analysis होता क्या है। जॉब तो अब हम लोग को समझ में आया कि जॉब काम क्या होता है, काम किसी भी तरह का काम उस कंपनी के अंदर क्या हो रहा है। अब जॉब को एनालाइज करते हैं कि कौन सा काम किसके अंडर होगा या फिर किसको दिया जाएगा। तो job analysis refers to a systematic process of collecting all information about the specific job including skills requirements, roles, responsibilities and processor in order to create a valid job description. Job analysis एक सिस्टमेटिक प्रोसेस को रेफर करता है जहां पे हम लोग कैंडिडेट का हर तरह का इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, वो किस जॉब के लिए आया है, कौन सा स्पेसिफिक डिपार्टमेंट के लिए आया है, उसका क्या स्किल है और हम लोगों ने क्या स्किल रिक्वायर किया है, उसका क्या रोल होगा उस डिपार्टमेंट में जिसके लिए वो आया है, उसका क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा, वो किस तरीके से काम करेगा, उसका प्रोसेस ऑर्डर क्या होगा, वो किस तरीके से अपने Job Description को वैलिड बनाएगा। ये सब हम लोग Job Analysis में देखते हैं और वो कंपनी का मैनेजर भी एनालाइज करता है और जो एम्प्लॉयर, जो कैंडिडेट वो फॉर्म को भर रहा है वो भी ध्यान में रखकर पढ़ता है और उसे फिलअप करता है। Job analysis also gives a overview of the physical, emotional and related human qualities required to execute the job successfully. और ये एक ह्यूमन, ह्यूमन क्वालिटी को भी रिक्वायर, रिक्वायर्ड करता है, जहाँ पे ये पता चलता है कि वो कैंडिडेट जो है उस जॉब के लिए कितना बढ़िया है और वो कितना अच्छा से जॉब सक्सेसफुल अपना बना सकता है, एग्जीक्यूट कर सकता है अपना जॉब को सक्सेसफुल बनाने के लिए। तो यहाँ भी जैसे कि आपको दिखाया गया कि एक आदमी जो है ड्रीम कर रहा है कि वो किसके लिए रखेगा, अकाउंट्स के लिए रखेगा या फिर मार्केटिंग के लिए रखेगा या फिर हायरार्की में रखेगा या आर एन डी में रखेगा, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में रखेगा या फिर अपना टारगेट मार्केट में रखेगा। ये सारा चीज़ होता है Job Analysis के अंदर कि आपके रोल्स के ऊपर, आपके रिक्वायरमेंट्स के ऊपर, आपका स्पेसिफिक डेजिग्नेशन के ऊपर आपको काम दिया जाता है कि आप अगर मार्केटिंग में अच्छे हो तो मार्केटिंग फील्ड में दे दिया जाएगा, अगर आप अकाउंटिंग में अच्छे हो तो अकाउंटिंग फील्ड में दे दिया जाएगा, आप अगर ह्यूमन रिसोर्स में अच्छे हो तो ह्यूमन रिसोर्स में दे दिया जाएगा। ये सारा चीज़ होता है Job Analysis के अंदर। अब हम लोग Job Analysis का कुछ एडवांटेज समझ, समझते हैं कि वो किस तरीके से मैनेजर जो है उसका यूज़ करते हैं, उसका एडवांटेज क्या होता है। Job analysis helps the personnel manager at the time of requirement and selection of right man on right job. Job analysis से क्या होता है कि पर वहाँ उस कंपनी का जो पर्सनल मैनेजर है उसको ये हेल्प मिलता है कि वो जिस आदमी का हायरिंग कर रहा है वो आदमी सही है या नहीं है उस सही जॉब के लिए, उसके लिए सही जॉब क्या है और उस जॉब के लिए वो सही है या नहीं है, ये उससे पता चल जाता है इसके मदद से।
It helps him to understand extent and scope of training required in that field. और वो इससे भी समझ सकता है, उस Job Analysis से ये भी समझता है कि अगर हम जिस आदमी को हायर किए हैं उस जॉब के लिए तो उसमें किस तरीके का उसका एक्सटेंट होगा, किस तरीके से उसको आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा या फिर उसको ट्रेनिंग मिलेगा, उसका फील्ड ऑफ ट्रेनिंग क्या होगा, उसको किस चीज़ का रिक्वायरमेंट होगा, ये सब का पता चल जाता है। फिर it helps in evaluating the job in which the worth of the job has to be evaluated. फिर जिस तरह का जॉब उसे दिया जाने वाला है उसमें उसका कितना वर्थ होगा, वो उस काम के लिए, उस जॉब के लिए सही है या नहीं, उसका भी इवेल्युएशन किया जाता है या फिर उसे उस मैनेजर को हो जाता है, मदद मिल जाता है Job Analysis के कारण। In those instances where smooth work force is required in concern. और यहाँ पे वो भी होता है कि जो वर्कफोर्स होता है वो उस वर्कफोर्स का रिक्वायरमेंट जो है उसको वो प्रेशर, उस प्रेशर को वो एज्यूम कर सकता है या नहीं कर सकता, उसे, उसे समझ सकता है या नहीं कर सकता है, उसे, उसको स्मूथली उस काम को कर सकता है या नहीं कर सकता, कहीं वो प्रेशर पे आके छोड़ तो नहीं देगा या प्रेशर पे आके वो काम तो बंद नहीं कर देगा या फिर प्रेशर पे आके काम ही नहीं करेगा, ये चीज़ तो नहीं करेगा। तो वो एक सही डिसीजन होता है Job Analysis में कि आप सही आदमी को सही जॉब के लिए चुन सकते हो। फिर when he has avoid overlapping of authority, responsibility, relationship so that distortion in chain of command doesn't exist. और इससे ये भी पता चल-, चलता है कि अगर वो आदमी ऐसा कुछ करता है तो ओवरलैपिंग कर रहा है अपने काम को लेके, किसी चीज़ को अवॉइड कर रहा है, अथॉरिटी को, रिस्पॉन्सिबिलिटी को, रिलेशनशिप को, तो वो बहुत ज़्यादा समय तक वो नहीं रहता है, उसको एग्जिट करने के लिए क-, कमांड कर दिया जाता है। फिर it also helps to chalk out the compensation plans for the employees. और ये हेल्प भी करता है चॉक आउट करने के लिए कि कंपनसेशन प्लान जो चल रहे हैं एम्प्लॉयज़ के वो सही से है या नहीं है, वो या फिर उनके लिए वो सही है या नहीं है। फिर it also helps the personnel manager to undertake the performance appraisal effectively in a concern. और इसमें क्या होता है कि अगर कोई मैनेजर किसी एक पर्सनल डिपार्टमेंट का मैनेजर है और उसे परफॉर्मेंस अप्रेजल देना है तो वो सही डिसाइड कर रहा है, इफेक्टिवली सही तरीके से कंसर्न कर रहा है या नहीं कर रहा है कि हाँ वो बंदा बहुत अच्छे से काम कर रहा है तो उसको एक परफॉर्मेंस अप्राइजल दिया जाएगा, या तो पैसे में या तो फिर प्रमोशन में, ये सारा चीज़ किया जाता है। फिर ये तो एडवांटेज हो गया। अब हम लोग समझते हैं Job Description के बारे में। Job Analysis समझ गए, उसका एडवांटेज समझ गए, अब डिस्क्रिप्शन समझेंगे Job Description बेसिकली होता क्या है। A job description is a document intended to provide job applicants with an outline of the main duties and responsibilities of the role for which they are applying. जैसे कि हम लोग में से बहुत लोग जो है जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे हम लोग को Job Description देखने को मिलता है।
उस डिस्क्रिप्शन में जॉब का सारा डिटेल्स लिखा रहता है कि आपका, अगर आपको अकाउंट्स में भर रहे हो तो अकाउंट्स के रिलेटेड सारा चीज़ लिखा जाता है कि आपको ये सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा, आपको इतना साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, आपको ये होना चाहिए, इतना डिग्री होना चाहिए, वो होना चाहिए, फलाना ढिमकाना, ऐसा ऐसा लिखा रहता है। तो वो होता है Job Description, जिसे कैंडिडेट्स अच्छे से पढ़ कर उस डेजिग्नेशन को फिल करते हैं। अगर वो आदमी उस जॉब डेजिग्नेशन के लिए सही है तो वो उसे अप्लाई करता है, और अगर वो आदमी उस जॉब डेजिग्नेशन के लिए सही नहीं है तो उसे हटा देता है, उस पर वो अप्लाई नहीं करता है। और इन केस अगर वो कर देता है तो वहाँ पे इंटरव्यू में जाके वो शायद ही उसे क्रैक कर पाता है, बेसिकली उसको हटा दिया जाता है, उसको सिलेक्ट नहीं किया जाता है। क्यों? क्योंकि उसका डिपार्टमेंट ही कुछ अलग है, वो मार्केटिंग डिपार्टमेंट का है लेकिन आ गया है फाइनेंस डिपार्टमेंट का इंटरव्यू में, तो ऐसा होता है। तो आप लोग भी अगर कभी जॉब जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो और आपका कोई ड्रीम जॉब है तो आप पहले Job Description भी अच्छे से पढ़ लेना कि वो Job Description आपके लिए है या नहीं है। तो ये Job Description का एडवांटेज क्या होता है कैंडिडेट को? It helps the supervisor in assigns work to the subordinate so that he can guide and monitor their performance. Job description के कारण क्या होता है कि अगर आप Job Description में आप अप्लाई करके इंटरव्यू क्रैक कर दिए और जॉब में गए उस फील्ड में, तो वहाँ का जो आपका सुपरवाइज़र होता है वो आपको सही तरीके से काम बता सकता है और आप उसके काम को अच्छे से समझ सकते हो। अगर आपका डिपार्टमेंट ही कुछ और था और आप अचानक से इस फील्ड में आ गए और आपको वो कुछ काम दे दिया और आप उसे नहीं कर पाए, तो आपका यहाँ पे एक्सपीरियंस भी ख़राब होगा, आपका रिपोर्ट भी ख़राब होगा और आपको हो सकता है जॉब से निकाल भी दे। तो ये सारा चीज़ होता है और इससे सुपरवाइज़र को हेल्प मिलता है कि आप जब उस फील्ड, उस इंटरव्यू क्रैक करके उस डिपार्टमेंट में आए हो तो मतलब आपको उसके बारे में कुछ मालूम है और उसी से वो मॉनिटर और गाइड करता है आपको। It helps in requirement and selection procedures, और ये एक और हेल्प करता है मैनेजर्स को कि वो रिक्वायरमेंट में हेल्प करता है और सिलेक्शन प्रोसीजर्स में भी हेल्प करता है मैनेजर्स को कि हाँ आप ये काम के लिए सही हो। फिर it assist in man power planning, आपको मैन पावर प्लानिंग में भी असिस्ट करने को मिल जाता है। It is also helpful in performance appraisal, performance appraisal में भी बहुत हेल्पफुल होता है कि आप काम अच्छे से कर जानते हो तो आप अच्छे से काम करोगे भी। It is helpful in job evaluation in order to decide about rate of remuneration और स्पेसिफिक जॉब, और ये जॉब इवैल्यूएशन में भी बहुत ज़्यादा मदद करता है और ये डिसाइड करता है कि आपको किस तरीके का रेटिंग और आपको किस तरीके का जॉब रेम्यूनरेशन चाहिए, आपके लिए कौन सा स्पेसिफिक जॉब सही है।
It also helps in chalking out training and development programs. और ये हेल्प करता है कि आपके क्या-क्या ट्रेनिंग बाकी हैं, उन ट्रे-, उन ट्रेनिंग को, उन डेवलपमेंट में चेंजेस लाना, उनको डेवलप करना, ये सारा चीज़। तो ये सारा एडवांटेज होता है Job Description का। अब हम लोग समझते हैं कि Job Specification क्या होता है, Job Specification में होता क्या है। Job Specification is a document which describes education, experience, skills, knowledge required to perform a job. It is a very important document used by HR professionals to communicate the desired people requirement in the organization. Job seekers generally respond to a particular job after reading the job specification. Job specification को समझ कर, पढ़ कर ही कैंडिडेट जो है अप्लाई करते हैं। और वहाँ पे एचआर का ये काम होता है कि उन, वो जो कुछ भी भरे हैं उस डेजिग्नेशन में, जो कुछ भी वो डालें और जो कुछ भी क्वालिफिकेशन है उनका, वो देखना कि उनका क्या एजुकेशन है, उनका क्या एक्सपीरियंस है, उनका स्किल क्या है, उनका नॉलेज क्या है, वो कहाँ तक सोच सकते हैं और कहाँ तक वो डेवलप कर सकते हैं खुद को, उनके लिए क्या काम सही है, क्या काम गलत है, ये सारा काम वो एचआर देखते हैं। और ये जो जॉब सीकर्स होते हैं, जिनको जॉब चाहिए होता है, जो कैंडिडेट्स होते हैं, वो लोग इसे अच्छे से पढ़ कर, अच्छे से समझ कर उसके बाद उस जॉब को अप्लाई करते हैं। ये होता है Job Specification का मतलब बेसिकली। अब हम लोग समझते हैं कि उसका एडवांटेज क्या है और वीडियो का आखिरी पॉइंट भी है। It is helpful, helpful in preliminary screening in the selection procedure. ये सबसे पहला होता है कि ये स्क्रीनिंग प्रोसीजर में भी सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, इसमें हेल्प करता है। मतलब होगा या नहीं होगा बोलने का मतलब होता है कि आपका जैसे स्टार्टिंग से मैं बोलते आ रहा हूँ कि आपका डिपार्टमेंट कुछ और है और आप कुछ और के लिए भर रहे हो, तो वो चीज़ आपको पहले पता चल जाता है कि नहीं आपका इसमें नहीं होगा, क्योंकि उसमें स्पेसिफिकेशन आपका बता दिया गया है कि आपको एमबीए ही चाहिए या फिर आपको पीएचडी ही चाहिए और दूसरा कोई नहीं चाहिए, दूसरा यानी ग्रेजुएट नहीं चाहिए। It helps in giving due justification to each job. और ये हेल्प करता है कि आपको अगर ये जॉब नहीं मिला तो उससे रिलेटेड जॉब आपको दूसरा दे दिया जाएगा। It also helps in designing training and development programs. आपको इसमें एक और हेल्प मिलता है कि आप इसमें अपने तरीके से ट्रेनिंग और डेवलपमेंट करवा सकते हो। It helps the supervisor for consoling and monitoring performance of employees. और इसमें सुपरवाइज़र को क्या हेल्प मिलता है कि वो आपको मॉनिटर कर सके, आपके परफॉर्मेंस को, उसको कंज्यूम कर सके, उसको ठीक से सुपरवाइज कर सके। It helps in job evaluation. और जॉब इवेल्यूशन में भी ये हेल्प करता है कैंडिडेट्स को भी और जॉब जो देने वाला है जॉब गिवर को भी। फिर it helps the management to take decision regarding promotion, transfer and giving extra benefits to the employees. और ये मैनेजमेंट को भी हेल्प करता है डिसीजन लेने में कि उसको प्रमोशन मिले या नहीं मिले, उसको ट्रांसफ़र मिले या नहीं मिले, या फिर उसको कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट दे या नहीं दे।
ये भी हेल्प करता है Job Specification के कारण। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो जाते जाते वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन को भी, ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिले और आप उसे मिस ना कर सकें। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जुड़े रहें Mayank's Study Point के साथ। वीडियो को पूरा देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों अगर आप चैनल को थोड़ा सपोर्ट करना चाहते हो तो सपोर्ट जरूर करें और अगर Paytm के थ्रू सपोर्ट करना चाहते हो, कुछ पैसे डोनेट करना चाहते हो तो mayankshaw@paytm पे भी आप कर सकते हो। धन्यवाद।